नमस्कार, मैं अदिति और आप देख रहे हैं NEWS NOW. लेकर चलते हैं।
वाराणसी में जाने माने चिंतक एवं अंत्योदय का दर्शन देने वाले पम शून्य दीनदयाल उपाध्याय के पुण्य स्मृति दिवस के अवसर पर काशी हिंदू विश्वविद्यालय का दीनदयाल उपाध्याय पीठ दस ग्यारह फरवरी को दो दिवसीय वैचारिक मंथन आयोजित कर रहा है। आठ फरवरी शनिवार को दीनदयाल उपाध्याय पीठ के समन्वयक प्रोफेसर श्याम कार्तिक मिश्रा ने पीठ के कार्यालय में आयोजित पत्रकार वार्ता के दौरान यह बात बताई। प्रोफेसर श्याम कार्तिक मिश्रा ने बताया कि 10 और 11 फरवरी को मालवीय मूल्य अनुशीलन केंद्र बीएचयू में समाज वैज्ञानिकों द्वारा भारत के पुनर्निर्माण में दीनदयाल उपाध्याय का योगदान एवं दीनदयाल के विचारों की उपादेयता विषय पर गहन मंथन किया जाएगा, जिसमें जाने माने समाज वैज्ञानिक मानव संसाधन मंत्रालय के national research professor professor Ashok Gajanan Modak, Uttar Pradesh विधानसभा के अध्यक्ष हृदय नारायण दीक्षित, उत्तर प्रदेश के प्राथमिक शिक्षा मंत्री डा शून्य सतीश चंद्र द्विवेदी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी उड़ीसा के chancellor professor PV Krishna Bhatt भाग लेंगे। पंडित दीनदयाल उपाध्याय पीठ सामाजिक संगठनों के साथ मिलकर धरातल पर दीनदयाल के दर्शन को पहुंचाने का काम कर रहा है। नागरिकता संशोधन कानून पर भी दीनदयाल चयन ने राष्ट्रीय संगोष्ठी कराकर लोगों में सही बात बताने का काम कर चुका है। वैचारिक मंथन के दौरान दीनदयाल के दर्शन को जीने वाले सामाजिक कार्यकर्ताओं को विधानसभा अध्यक्ष सम्मानित करेंगे। सामाजिक वैचारिक मंथन द्वारा राष्ट्रीय एकता के सूत्र वाक्य को जन जन तक पहुंचाने का काम किया जाएगा। दीनदयाल उपाध्याय ने जिन गरीबों, वंचितों और अंतिम व्यक्ति की वकालत की थी, यह चय उनके आदर्शों के अनुरूप विभिन्न स्थलों पर अंतिम व्यक्ति के जीवन को बेहतर बनाने वाले संगठनों के साथ भी अनुभवों को साझा कर रहा है। शीघ्र ही काशी हिंदू विश्वविद्यालय में दीनदयाल के विचारों को स्नातक स्तर पर पढ़ाया भी जाएगा। वाराणसी से संतोष कुमार सिंह की रिपोर्ट।